अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं Seema Ashrafi, welcome to my new vlog and recipes. तो फ्रेंड्स, आज है रमज़ान का सेकंड डे। तो देखिए हमने किस तरह से सहरी और अफ्तारी किया है वो मैं आपको बताऊंगी इस व्लॉग में। और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी गुजारिश है, हमारी रिक्वेस्ट है आपसे कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, सहरी का वक्त हो गया है और हम लोग सहरी के लिए उठे हैं। तो देखिए बिरयानी सहरी में सहरी में जो है ना हम लोग ने बिरयानी ही खाया है, क्योंकि मैंने बिरयानी ज़्यादा बनाया था सहरी के लिए भी। चिकन बिरयानी बहुत पसंद है बच्चों को, तो उन लोग ने कहा था कि मम्मी बिरयानी ज़्यादा बनाना। साथ में ये देखिए खजूरें हैं, फ्रूट्स है और ये ब्रेड्स है। तो ब्रेड जो है ना चाय से सबको पसंद है इन लोगों को, तो चाय से ब्रेड भी दे दूँगी ये लोग को। थोड़ा सहरी करे तक के एक साइड में मैं चाय भी बनाने के लिए रख देती हूँ और फिर चाय ला के रख देती हूँ, उसके बाद मैं सहरी कर लेती हूँ। सब कुछ ला के डाइनिंग पर रख देती हूँ, उसके बाद फिर मैं करती हूँ। टाइम होता है काफ़ी, तो ऐसे कोई गड़बड़ नहीं होता है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया मैं तो थोड़ा सा जल्दी उठती सहरी में, एकदम टाइम पे उठने से कैसे गड़बड़ हो जाती है थोड़ी। तो चाय बनाने के लिए रख देती हूँ। चाय जो है ना डायरेक्ट दूध में शक्कर पत्ती डाल के रखो तो इनको वैसी वाली चाय पसंद नहीं आती है, अच्छा सा फ्लेवर नहीं आता है बोलते चाय में। तो देखिए मैं थोड़ी सी काली चाय बनाती हूँ, फिर दूध डाल देती हूँ उसमें, तो उसका कलर अच्छा आता है।
हाँ।
तो रिज़ा मुज़म्मिल और इनको चाय दे देती हूँ, मैं तो चाय लेती नहीं हूँ, तो ये तीनों के लिए मैंने चाय बनाया है। रिज़ा ने कहा था मुझे बिल्कुल थोड़ी सी ही चाहिए, दोनों तीनों को चाय दे दी थी।
यार पूरी वीडियो में ना वो नीचे प्लेट आ रही है।
उसके बाद मैं सहरी कर लेती हूँ साथ में।
यस के रहने दो।
तो सहरी का काफ़ी मैं अभी आज तो मैं साढ़े तीन बजे उठी थी, तो टाइम है पाँच बजे तक टाइम था, तो आराम से सहरी हो जाती है। और फिर जब टाइम बचता है ना तो उसमें मैं कुरान शरीफ वगैरह पढ़ लेती हूँ, क्योंकि सहरी के बाद मैं थोड़ा सोती हूँ एक घंटे के लिए, मैंने आपको बताया था। और फिर सुबह रिज़ा मुज़म्मिल का कॉलेज रहता है, तो आज तो सैटरडे संडे छुट्टी है, सैटरडे को भी वो लोग की छुट्टी रहती है। तो रिज़ा मुज़म्मिल जो है ना घर पे ही रहने वाले हैं, तो उनकी डिमांड है, देखो सहरी में क्या सोच लेते हैं दोनों बहन भाई कि क्या अफ्तारी में मनाएंगे मम्मी। तो देखिए एक घंटा जब सहरी में मैं सो गई थी और सो के उठी थी, तो उठने के बाद जो है ना झाड़ों में पानी वानी डाल देती हूँ मैं। छुट्टी का दिन था तो थोड़ा सा मुज़म्मिल ज़्यादा सो जाते हैं, मगर मैं इन लोगों को बहुत ज़्यादा देर तक सोने बिल्कुल भी नहीं देती हूँ। जैसे सहरी के बाद ये लोग सोते हैं, नमाज़ से आने के बाद मुज़म्मिल छः बजे सोए तो बिल्कुल साढ़े आठ आठ बजे मैं बिल्कुल उठा देती हूँ, ज़्यादा देर मैं सोने नहीं देती हूँ बच्चों को। झाड़ों में पानी डालती हूँ, घर के थोड़े बहुत काम रहते हैं तो ग्यारह बजे तक के वो कंप्लीट हो जाते हैं मेरे। किचन विचन साफ़ कर लेती हूँ। तो उसके बाद मुझे कहीं जाना था, वैसे तो मैं ज़्यादा जाने का काम रखती नहीं हूँ रमज़ान शरीफ में, बाहर थकान हो जाती है, मगर कुछ अर्जेंट मुझे काम था तो उस काम से मैं इनके साथ गई थी। बाहर जा रही हूँ फ्रेंड्स कुछ काम से, आके मैं आप लोगों को बताती हूँ मैं कहाँ गई थी। और ये तो फ्रेंड्स मैं जाकर वापस आ गई और इफ्तारी की मेरे काम शुरू हो गए हैं। मैं आपको बताती हूँ मैं कौन से काम से बाहर गई थी। मैं जो है ना कुरियर ऑफिस गई थी, घर के बिल्कुल पास है, तो कुछ मेरा कुरियर जो है ना कहीं रुक गया था, प्रॉब्लम हो रही थी, तो मैं उसके लिए गई थी। तो देखिए दही का रायता मैं बना रही हूँ, इसमें मैंने ज़ीरा पाउडर डाला और बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाला और मिक्सी जार में दही को चला के पतला लिक्विड बनाया। तो जैसे पकौड़े हैं, भजिए हैं, बड़े हैं, तो उसके साथ ये ना जैसे होटल्स में मिलता है ना उस तरह से, तो ये दही का रायता बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी लगता है। और रमज़ान शरीफ में मैं अक्सर बनाती हूँ भजिए पकौड़ों के साथ ये। और साथ में देखिए दूसरी भी तैयारी चल रही है, ए, मैं अंडे का सालन बना रही हूँ। तो ये बच्चों को ना आलू अंडे का जो पुराने स्टाइल में, अम्मी स्टाइल में जो सालन बनता था वो पसंद नहीं है, इसलिए मैं बताती हूँ मैंने दूसरा बनाया है। तो देखिए अभी वो अंडे का जो है ना बॉईल हो रहे हैं, साथ में मैं आपको दिखाती हूँ मैं फिरनी बना रही हूँ। चावल धो के मैंने सुखा लिया था और फिर उसको मैं पीस रही हूँ। चावल में मैंने इलायची डाला और ये मैं केसर डाला है। तो मैं क्या बना रही हूँ फिरनी। तो अगर आपके पास केसर नहीं है तो ऐसा बहुत ज़रूरी नहीं, केसर डालने से ही बहुत अच्छी फिरनी बनेगी। केसर था मेरे पास और अच्छा लगता है टेस्ट, तो मैंने डाला है उसमें। तो देखिए बनाने का तरीका ये है कि मैंने एक लीटर दूध बॉईल के लिए रखा था, तो उसमें से ना बॉईल होने के बाद ये एक हिस्सा, एक पाव दूध मैंने निकाल लिया है, उसको अच्छा सा ठंडा कर लिया है। ठीक है, ये दूध को साइड में कर देते हैं और मिक्सी जार में जो है ना चावल हमने पीस लिया है केसर और इलायची डाल के। तो ये पिसा हुआ चावल हमें क्या करना है, ये जो हमने दूध लिया है ना एक पाव दूध, और ये एक पाव दूध जो है एकदम ठंडा है, तो उसमें मैंने ये पिसा हुआ चावल डाल दिए है। अब डालने के बाद क्या करना है, इसे हल्का सा स्पून की मदद से मिक्स करना है कि इसके लम्स ना बने कहीं। तो पूरा चावल मैंने इसमें डाल दिया है और जो दूध पकने के लिए तीन पाव गैस पे छोड़ा है वो पक रहा है। ठीक है, ठंडे दूध में मैंने चावल डाल दिया पीस के। अब ये एवरीडे का दूध पाउडर का पैकेट आता है दस रुपये वाला, तो ये एक लीटर के लिए दो पैकेट ले लिया है मैंने, है ना। नॉन ब्रांड दूध पाउडर भी आता है कोई ऐसा खुला वाला पाव से, तो वो भी ले सकते हैं। तो मैंने दस रुपये वाले दो पाउच ले लिए है। ये मैंने चावल जो डाला दूध में लिक्विड में, तो वो दूध में मैंने चावल के साथ ये जो दूध पाउडर डाल दिया और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। गुठलियाँ बन जाती है दूध पाउडर की, तो बहुत इत्मीनान से इसे पूरी गुठलियों को मिक्स कर दीजिए इस दूध में। ठीक है, मिक्स करने के बाद क्या करा करी मैंने, देखिए इस तरह से लिक्विड बन गया ये। अब इसमें क्या करना है, कस्टर्ड पाउडर मिलाना है। वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर एक टीस्पून मैंने लिया और वो भी मैं इस बाउल में डाल दूँगी। ये जो लिक्विड चावल का है, चावल डाला, दूध डाला हमने और जो है ना मिल्क पाउडर डाला इसमें। ठीक है, अब इसके बाद क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसकी भी बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं बनना चाहिए, वरना ऐसे डल्ले डल्ले बन जाएंगे इसके फिरनी में। तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो अब क्या करना है हमें, ये जो दूध बॉईल हो रहा है, तीन पाव दूध जो गंज में बचा है उसमें धीरे धीरे से इसे डालना है और हल्के हाथों से मिलाते जाना है। तो डाल दिया है मैंने। देखिए आखिरी में जो पिसा हुआ चावल है ना ये बच गया इसमें, तो ये अच्छे से ये भी मैंने डाल दिया है। और चम्मच की मदद से इसे बस हिलाते रहना है इस तरह से एक बॉईल आए तक। अगर इसमें हम नहीं हिलाएंगे स्पून को तो क्या होगा कि गुठलियाँ बन जाएंगी। तो कंटिन्यू इसे इस तरह से हिलाते रहना है।
तो बस एक बॉईल आ जाए ना तो अच्छी सी गाढ़ी सी फिरनी बन के तैयार हो जाती है। तो देखिए लम्स बिल्कुल नहीं बने हैं और अच्छी सी गाढ़ी सी हो गई है, बहुत मलाईदार और बहुत ज़्यादा टेस्टी बन रही है ये फिरनी। तो बस इस टाइम क्या करना है, इसे बंद कर देना है। तो अब मैंने जब बंद करने का टाइम आया ना तो जब मैंने इसमें शुगर डाला, पहले हमने इसलिए नहीं डाला क्योंकि कच्चे चावल थे वो थोड़े से हार्ड रह जाते थे, इसलिए जब यह फिरनी बनते आ गई तो उस उस टाइम मैंने इसमें शुगर डाला और गैस को बंद कर दिया। अब दूसरी गैस पे देखिए मैंने क्या किया है, कैरेमल बना रही हूँ थोड़ा सा लिक्विड शुगर का। तो कैरेमल किस तरह से बनाएंगे, मैंने एक ड्राई बर्तन लिया तड़का, उसमें मैंने शुगर डाला और उसमें क्या किया मैंने शुगर को डालने के बाद मेल्ट करने के लिए छोड़ दिया। तो स्पून की मदद से इसे देखिए मैं मेल्ट करूँगी और ये कैरेमल बन जाएगा। इस तरह से धीरे धीरे से शुगर मेल्ट हो रही है और मेल्ट होने के बाद इसका कैरेमल बन जाएगा और इस लिक्विड को हम डाल देंगे हमारी फिरनी में, तो उससे इसका टेस्ट जो है ना और भी ज़्यादा दुगना हो जाएगा, बहुत टेस्टी मज़ेदार लगती है। तो बस गैस को बंद कर देंगे, अच्छे से शुगर जो है ना मेल्ट हो गई, हल्का ब्राउन कलर इसका जब हो जाए तो हम इसे फिरनी में डाल देंगे।
देखो दिख रहा है ना अच्छे से?
तो देखिए फ्रेंड्स ब्राउन सा लिक्विड बन गया शुगर का, अब मैं इसे फिरनी में डाल दूँगी।
आवाज़ लेना रियल। मेरे की आवाज़
तो फिरनी में डालने के बाद क्या करना है, अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है।
चालू चालू।
तो देखिए बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसका आया है। अब सब कुछ मैं मिक्स कर दूँगी एक हिस्से में और इसे क्या करना है फिर बाउल में निकाल के ड्राई फ्रूट डाल देना है और उसके बाद इसे ठंडे के लिए फ्रिज में रख देना है। अच्छी खासी जब ठंडी हो जाती है ना ये तो बहुत अच्छा इसका टेस्ट आ जाता है।
हाँ ये कैरेमल बना के डाल देती हूँ।
इसमें ड्राई फ्रूट आप एक्स्ट्रा मैंने ऊपर से डाला है, आप और भी जो आपको ड्राई फ्रूट पसंद है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं।
बंद करो।
तो ऊपर से जो है ना एक्स्ट्रा गार्निशिंग मैंने किया है पिस्ता और कटे हुए बादाम के साथ और इसे रख दिया है फ्रिज में ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडी हो जाती है तो बहुत टेस्टी हो जाती है। और अभी इफ्तार को टाइम है तो जब तक और भी अच्छी ठंडी हो जाएंगी। साथ में मैं आपको बताती हूँ कि मैंने दूसरे काम क्या किए, क्या बनाया है इफ्तारी में। तो सबसे पहले तो मैं जब मैं किचन में आती हूँ तो सब्ज़ी, सालन, रोटी, चावल ये पहले बना के रख देती हूँ, उसके बाद मैं इफ्तारी के काम शुरू करती हूँ। तो फिर कैसा है कि जल्दी जल्दी काम हो जाते हैं। पहले अगर हम इफ्तारी करने के लिए बनाने के लिए खड़े होते हैं तो उसमें ही हमारा टाइम चले जाता है, तो खाना बनाने के लिए टाइम नहीं बचता है। तो रीज़ा साइड में क्या कर रहे हैं, फ्रूट काट के दे रहे हैं मुझे। तो मैं एक साइड जो है ना अंडे का सालन बना रही हूँ और ये जो है ना आटा भिगा ली हूँ। रीज़ा ने पोहा बनाने में हेल्प की है तो उन्होंने पोहा बना दिए। और ये जो दिख रहा है ना बटर चिकन का और पनीर का जैसे ग्रेवी होती है तो उस टाइप से मैंने एक ग्रेवी बनाया है अंडे के लिए। तो प्याज को पहले हल्का फ्राई किया, उसके साथ टमाटर फ्राई किया और अदरक लहसुन का पेस्ट तो मेरे पास पिसा हुआ था ही। तो मैं बस उसी तरीके से ये अंडे का सालन बना रही हूँ। सबसे पहले मैंने तेल गरम किया, उसमें मैंने डाल दिया ये अदरक लहसुन का पेस्ट और फिर ये टमाटर और प्याज वाला पेस्ट इसमें डाल के अच्छे से फ्राई कर दूँगी। बस उसमें लाल मिर्ची पाउडर, किचन किंग मसाला डाला मैंने और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाला।
थोड़ा हल्का सा रेड कलर डाला इसमें और कटा हुआ हरा धनिया और फिर बहुत अच्छे से ये अंडे का सालन बन के तैयार हो जाता है। तो साइड में रिज़ा ने पोहा बना दिए और मैं आटा भिगा रही हूँ, रोटी बना के रख देती हूँ। तो फिर कैसा है अफ्तारी के बाद जो है ना टाइम बहुत कम रहता है, फिर खाना वगैरह निकालती हूँ, ये नमाज़ को जाते हैं तो, और फिर तरावी का भी टाइम जल्दी जल्दी हो जाता है, तो इसलिए मैं खाना पहले ही अफ्तारी के साथ बना लेती हूँ। ये देखिए गुलाब जामुन जो है ना मैंने फ्रीज़ किया था, तो ये फ्रीज़ किए हुए गुलाब जामुन जो है ना आज मुज़म्मिल ने बोले कि गर्म करके निकालना मम्मी, मुज़म्मिल को गुलाब जामुन बहुत पसंद है, तो मैंने गुलाब जामुन भी निकाला है। फिर नहीं तो वैसे बनाया है। इफ्तारी की तैयारी पूरी चल रही है मेरी। और ये जो है ना इफ्तारी के बर्तन देखिए मेरे इस तरह से है, तो ये मैं सारी चीज़ें जो है ना शूट के बर्तन और ऐसे रमज़ान शरीफ में जो यूज़ आती है बर्तन सब मैं अलग रखती हूँ। तो देखिए अंडे का सालन जो बना रही हूँ, मसाला फ्राई हो रहा है मेरा, और साथ में जो है ना रोटियाँ भी बना लूँगी। और अंडे जो है ना मैंने इसके लिए फ्राई नहीं किए हैं, बिना फ्राई किए हुए अंडे मैं इसमें डालूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए मज़ेदार सा अंडे का सालन बन के तैयार हो गया। इसके पहले मैंने ये रेसिपी आप लोग को बताया था, साथ में मैंने आटा भिगा के रख दिया है, तो रोटियाँ बना लेती हूँ। और इफ्तार का टाइम बस होते ही आ गया है, थोड़ा सा टाइम है। तो देखिए पोहा बन के तैयार है और जो जो फ्रूट्स कट किए थे, भजिए पकौड़े छोले भी बनाया है साथ में मैंने। और ये जो कटोरी चाट दिख रही है ना, ये जो पिंकी है, तो उन्होंने पिंकी ने जो है नौशीन मेरे जेठ की बेटी है, तो उन्होंने मेरे लिए स्पेशली भेजा था। थोड़ा सा घर पे दूर रहते हैं तो नौशीन ने भेजा था मेरे लिए। साथ में जो है फ्रूट्स फ्रूट्स वगैरह कटे हुए हैं, ये कोफ्ते जो है ना ये बाहर से इन्होंने लेकर आए थे। तो फ्रेंड्स देखिए आज की इफ्तारी कंप्लीट हुई, Allhamdulillah सबने बहुत अच्छे से इफ्तारी किया है और चाट बहुत अच्छी टेस्टी थी नौशीन के हाथों की। तो इफ्तारी करने के बाद जो है ना मैं फ़टाफट से बाकी के दूसरे काम जो है वो मैं कर लेती हूँ। अक्सर करके क्या होता है कि मैं इफ्तारी करने बैठती हूँ जब भी पूरा किचन क्लीन करके बैठती हूँ, तो आज थोड़ा सा मुझे टाइम हो गया था किचन क्लीन करने में, वरना इफ्तारी करने के लिए जब मैं बैठती हूँ पूरा किचन क्लीन करती हूँ और फिर हम लोग अफ्तारी करने के लिए बैठते हैं। तो इससे कैसा होता है कि अफ्तारी करने के बाद जब बहुत थकान हो जाती है ना तो फिर दिल नहीं होता ये सारे किचन के काम करने के लिए। तो जब भी आप लोग भी इफ्तारी के लिए बैठे तो सारे काम कंप्लीट करके ही बैठे। तो देखिए फ्रेंड्स ये रिज़ा के पापा को और मुज़म्मिल को जो है ना मैंने खाना भी निकाल दिया है। ये लोग खाना खाने के बाद तरावी की नमाज़ के लिए जाते हैं, क्योंकि आने के बाद बहुत वो उनको बोलते हैं कि सहरी में खाना नहीं खाया जाता है, फिर इसलिए लोग पहले ही खाना खा लेते हैं। तो खाना वगैरह भी हो गया है और इस तरह से व्लॉग भी पूरा कंप्लीट हुआ मेरा आज का। तो कैसा लगा आप लोगों को आज का व्लॉग? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।